नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme v20 के फ़ोन में always on display सेटिंग को ऑन कैसे करेंगे, अपने लॉक स्क्रीन पे अपना नाम कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है always on display. Always on display search करने के बाद आपको बहुत से एप्लीकेशन मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे नंबर पर जो हमारे फ़ोन में एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करना होता है। एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। इसके द्वारा आप लोग always on display सेटिंग कर सकते हैं। आप इसको ओपन करेंगे, एक्सेप्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अलाउ नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आपको अलाउ नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे सभी एप्लीकेशन को पहले से परमिशन मिली है, always on display को भी यहाँ से ऑन कर देना है, बैक आ जाना है। फिर इसके बाद आपको मे बी लेटर का ऑप्शन मिलेगा लेफ्ट साइड नीचे की तरफ, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है, तो एक ऑप्शन मिलेगा वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन। आप लोगों को वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन जहाँ कहीं भी मिले उस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे डिजिटल क्लॉक साइज, इस पर क्लिक करके आप जो है डिजिटल क्लॉक साइज वगैरह चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे डिजिटल क्लॉक हावर्स है, कलर है, डिजिटल क्लॉक मिनट कलर है, तो यहाँ पे मिनट हावर्स का कलर आप लोग चेंज करना चाहते हैं, इससे भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। एम पी एम शो कर सकते हैं, twenty four hours clock show कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे ऑन स्क्रीन मेमो का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप अपना नाम लिख सकते हैं जो भी आप लॉक स्क्रीन पे शो करना चाहते हैं। और नाम, मोबाइल नंबर कुछ भी आप लोग दोस्तों लिख सकते हैं। और इमोजी अगर आप लोग लगाना चाहते हैं तो इमोजी भी आप लोग यहाँ पे सक्सेसफुली लगा सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे मेमो फ़ॉन्ट साइज़ का ऑप्शन है, आपको मेमो फ़ॉन्ट साइज़ पर क्लिक करना है। जो आपने नाम लिखा है इसका साइज़ कितना रहना चाहिए, आप बाद में इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद मेमो टेक्स्ट कलर है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, जो आपने नाम लिखा है या मोबाइल नंबर जो भी आपने लिखा है वो किस कलर में शो होना चाहिए, तो यहाँ पे आप लोग कलर चूज कर लीजिए, बाद में इसे आप जो है चेंज भी कर सकते हैं। अब इसके बाद जस्ट इसके नीचे कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग है, डेट फ़ॉन्ट साइज है, और यहाँ पे नीचे जो है बैटरी डिस्प्ले है, चार्जिंग स्टेटस है, और यहाँ पे सब कुछ आप लोग क्लिक करके शो कर सकते हैं। तो हमें कुछ भी एक्स्ट्रा सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली हम यहाँ पे एप्लीकेशन को कट करते हैं। अब अपने फ़ोन को लॉक कर देते हैं। सिर्फ तीन सेकंड हम लोग वेट करेंगे, सिर्फ तीन सेकंड। इसके बाद ऑटोमेटिक आपके डिस्प्ले पे always on display आपका नाम देखने को मिल जाता है। हमने मिनट का कलर चेंज किया था, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से वर्क करता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।